हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं पोह टिक की तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के सबसे पहले एक बाउल लेके एक कटोरी पोहे डालने हैं और उसको बिगो के रखना है पांच मिनट के लिए पोहे जब डाल दो उसके बाद पानी डालके ना उसको बिगो के रखना है और जब तक डूब ना जाए पूरे से अच्छी तरह से तब तक पानी डालना है और जब यह हो जाए तो इसको अच्छी तरह ना साफ कर लेना है क्योंकि जो इसकी मिट्टी वगएर वह भी निकल ज अगर आपको जादा बनानी तो उसके साफ से देख लेना ये छे साथ टिक्यों का समान है एक कटोरी पुहा और चार पाच आलू ये सारे आलू डालने के बाद जो हमने पहले पोहे भिगोई थे ना वो सारे इसी के अंदर एड़ करने हैं ये दोनों चीजे डालने के बाद इसमें आदा गटोरी मटर डालने मटर बॉइल करके डालना तो ज्यादा से लगेंगे वनना कच्छे कच्छे से लगेंगे और उसके बाद एक चम्मच नमक एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच चाड मसाला इसके बाद तीन चार हरी मिर्च इसके बाद थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया उसके बाद इसको अच्छी तरह चम्मच के साथ मिक्स कर लेना और अगर आपको चम्मच से थोड़ा सा अनकमफर्टेबल लग रहा है तो आप हाथ कभी उज़ कर सकते हो क्योंकि अच्छी तरह मिक्स हो जाता है हाथ से बस यह है चम्मच से अच्छी तरह होता नहीं है तो इसलिए मैं भी अब हाथ का यूज़ करने लगा हूँ हाथ से ना अच्छी तरह हो जाता है और थोड़े बहुत जो आलू रह जाते ना मैश करने के लिए वह भी हाथों से हो जाते है मैश और इसको अच्छी तरह मैश वगरा करके मिक्स वगरा करके इसको रैडी कर लेना है मिक्स होने के बाद इसमें दो चम्मच कौन फ्लावर डालने हैं कौन फ्लावर आप पहले भी डाल सकते हो बाद में भी डाल सकते हो कोई दिक्कत परिशानी है नहीं उसमें तो इसलिए मैंने बाद में टाले और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना और अगर आप चम्मा से मिक्स नहीं कर पा रहे तो हाथ से कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है बड़ा चम्मा से हो रहा है कोई दिक्कत तो है नहीं वैसे इसमें बड़ तब आपको अनकंफरेबल लगे तो अब हाथ का भी उसकर सकते हो अच्छी तरह मिक्स कर लेना उसको बस और इसको भी रैडी कर लेना है यह अच्छी तरह मिक्स हो गया है तो इसके बात का प्रोसेस करते हैं अब कॉन फ्लावर डालने के बाद यह ऐसा नहीं लग रहा थोड़ा सा इंस्टाग्राम का फिल्टर फुल्टर लगा दियो इस पे थोड़ा गुरा सा हो गया है इसको फोड़ा साइड रखके प्लेट रखते हैं और इसकी हम टिककी बनाते हैं थोड़ा से आलू लेके ना इसकी अब गोल शेप बनाते झैज इसको इसे राउंड conscious कर हदिक और इसको थोड़ा सान प्रेस कर के टिक्की की शेप में ला देंगे ये देखो और थोड़ा साइट से भी डिशोड़ी शेप ला देंगे कि जिससे अच्छा लगे ऐसा लगे कि बार की गहाई भाई बिल्कुल टिक्की की शेप आई है मुझे लग रहा है कि अब मुझे टिक्की की रेडी खूलनी बड़े है अब चलो वो तो चलो बात की वाते हैं तो शेप ऐसी बना लेना साइट साइट से भी थोड़ा सा ग्राउंड शेप कर लेना और ये टिक्की हमारी रेडी हो ग राउंड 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 करके और बाकी साइट की शेफ और चार टिक्की मैंने रेडी कर लिए बाकी बाद में करूंगा अब तिक फ्राई पैन में तेल गरम करना है तो थोड़ा तेज आज पर रखना कि जल्दी गरम हो जाए और जब इसको डालने लगोगे तिक्की को तो थोड़ी आज कम कर देना जिससे जलेना और अराम से बन जाए इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद फिलिप कर लेना और दोनों साइट से इक्वल फ्राई कर लेना कि इसको याज से एक दो मिनट बाद ना फिलिप कर लेना क्योंकि यह चिपक जाती है और आपका मूड वूड ना खराब हो इसलिए पहले से ही थोड़ा सा ध्यान रखना जब यह गोल्डन फ्राय हो जाना तो समझ लेना यह टिक्की रेडी हो चुकिया और आप इसको खाने का टाइम आ गया है बाई टिक्की तो रेडी हो गिया और इसको जल्दी-सल्दी प्लेटिंग करते हैं पर बाकी की दो टिक्की का भी ध्यान रख लेना वह जलवल न जा प्लेटिंग के लिए हम चारो तरफ इसमें टिक्की रखेंगे और बीच में हरी चट्नी रखेंगे बाकी आप कोई भी चट्नी साथ खा सकते हो लाल चट्नी हरी चट्नी कोई भी चट्नी रख सकते हो वैसे मुझे पर्सनली हरी चट्नी ज्यादा अच्छी लगी इसके लाइक कर देना शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसी लगी आपको और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही मिलते ही किसी नेक्स वीडियो में तिल देन बाई